हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारी gyan4u YouTube channel पर। दोस्तों आज का जो रिक्वायरमेंट का नोटिफिकेशन लेके आया हूँ ये झारखंड सरकार की तरफ से निकल के आई है जेपीएससी का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं कि जेपीएससी की तरफ से रिक्वायरमेंट जो आई है इसका डिटेल क्या है, कहाँ से डाउनलोड करना है और भी जो जो डिटेल हम लोगों को मिलेंगे सारे डिटेल के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं चलता हूँ, ओपन करता हूँ क्रोम ब्राउज़र को और यहाँ पे जेपीएससी सर्च करता हूँ। गूगल पे जाइए, मैं पूरा स्टेप में बता रहा हूँ कि अगर उसका Official website नहीं पता है तब आप लोगों को जेपीएससी टाइप कीजिए, गूगल पे सर्च कीजिए, इस तरह से आ जाएगा। देख सकते हैं ये उसका ऑफिशियली लिंक दिया गया है या तो फिर यहाँ भी दिया गया है। देखिए जेपीएससी का Jharkhand public service commission office, यहाँ से क्लिक करके भी उसका वेबसाइट में जा सकते हैं। ये उसका डायरेक्शन सेव वगैरह दिया गया है। तो मैं यहाँ पे जैसे क्लिक करूँगा उसका होम पेज पे चले आऊँगा। इसका होम पेज पे आने के बाद ये इसका होम पेज हो गया। यहाँ आने के बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे, देखिए यहाँ पे दिया गया है लेटेस्ट रिक्वायरमेंट ओपनिंग्स। यहाँ पे जितने भी रिक्वायरमेंट आते हैं जेपीएससी के तरफ से रिलेटेड रिक्वायरमेंट सारे यहाँ पे मिल जाएंगे। जितने रिक्वायरमेंट कैंसिल हुए या रिजल्ट आएंगे, इसका रिक्वायरमेंट क्या है, सब यहीं पे आप लोगों को मिल जाएगा। तो सबसे पहला ये देखिए न्यू दिखाई दे रहा है, पहला वाला ही, ये अभी लेटेस्ट निकाल के आई है रिक्वायरमेंट। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। इस पर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा एक न्यू पेज ओपन होकर सामने में आ जाता है। इस न्यू पेज में 3 लिंक दिए गए हैं, जिसमें से ये रिलीज डेट वगैरह दिया गया है, एडवर्टाइजमेंट दिया गया और click here for online apply, यहाँ से क्लिक करके ऑनलाइन अप्लाई वगैरह कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं बीच वाला जो दिया गया है सेंटर वाला एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करता हूँ और डाउनलोड करके उसका डिटेल को थोड़ा देख लेते हैं किस तरह से है। देखिए झारखंड लोक सेवा आयोग, सर्कुलर रोड रांची, विज्ञापन संख्या वगैरह मेंशन किया गया है। ऑनलाइन इसको भरना है, लास्ट डेट 15/5/2019 दिया गया है। इसका जो वेबसाइट है जिसे मैंने बताया यहाँ पे खुला हुआ था, जहाँ से मैं इसको डाउनलोड किया हूँ, देख सकते हैं www.jpsc.gov.in, वही यहाँ भी मेंशन किया गया है। थोड़ा नीचे आते हैं और जितने भी विभाग की तरफ से निकाल के आया है सबका यहाँ पे डिटेल कैटेगरी वाइज अलग अलग पोस्ट डिफाइन किया गया है। विभाग का नाम दिया गया है, UNR के लिए ST, SC, OBC, BC1, BC2, EWS और टोटल वैकेंसी दिया गया है। तो मैं यहाँ पे स्टेप टू स्टेप एक एक नहीं पढ़ रहा हूँ, देख सकते हैं कितने सारे यहाँ पे वैकेंसी निकल के आई है। इसमें टोटल 24 पद दिया गया है। ये जो विभाग का नाम दिया गया है 24 विभाग दिया गया है और जो टोटल रिक्वायरमेंट हो जाती है 262, मतलब अच्छी खासी निकल के आई है रिक्वायरमेंट, ये संख्या है उसका। इसकी वेतन जो हो जाएगी देखिए 15,600 से लेके 39,100 तक, ग्रेड वेतन हो जाएगा 6,600। पद अस्थायी रहेगा और अवधि जो रहेगा 2 इयर्स के लिए दिया गया है। अनिवार्य अर्हता किस तरह से है इसका टेबल बन के आता है। assistant professor ये पोस्ट ग्रेजुएट क्वालिफिकेशन MD MS वाले कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद टीचिंग एंड रिसर्च एक्सपीरियंस भी होना चाहिए 3 इयर्स का। Junior residence in the organise की तरफ से आप लोगों का 3 इयर्स का भी एक्सपीरियंस होना चाहिए इसको अप्लाई करने के लिए। उसके बाद 7वां नंबर पॉइंट दिया गया है, उम्र की जो गणना रहेगी 1/8/2019 के आधार से आप लोगों की कैलकुलेशन हो जाएगी, जिसमें से न्यूनतम यहाँ पे दी गई है देखिए न्यूनतम उम्र 30 और अधिकतम किस तरह से दिया गया है, अधिकतम हर कोटि का अलग अलग दिया गया है, यानी कि कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है। जैसे अनारक्षित यानी कि जनरल के लिए दिया गया है 45 मैक्सिमम। उसके बाद अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची 1 और पिछड़ा वर्ग अनुसूची 2 के लिए 47 मैक्सिमम है। महिला अनारक्षित और अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूचित 1 पिछड़ा वर्ग अनुसूचित 2 के लिए 42। उसके बाद अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला दोनों के लिए 50 दिए गए हैं मैक्सिमम, और मिनिमम जो हो जाता है सबके लिए 30 ही मेंशन है। तो इस तरह से इसका ये एज लिमिट हो जाता है। और थोड़ा और डिटेल चलते हैं, नियुक्ति किस तरह से होगी 8 नंबर में दिया गया है। देखिए यहाँ पे झारखंड चिकित्सा शिक्षा सेवा में सहायक प्रधानाध्यापक के पद पर चयन उम्मीदवारों के शैक्षणिक योग्यता एवं हस्ताक्षर के प्राप्त अंकों के योग के आधार पर तैयार मेधा सूची के अनुसार किया जाएगा। तो ये इसका प्रोसीजर है, किस तरह से आप लोगों का ये नियुक्ति होगा उस चीज़ का प्रोसीजर यहाँ पे पूरा डिटेलिंग में मेंशन किया गया है। क्या क्या सर्टिफिकेट क्या क्या लगेंगे, तो आप लोगों के कितने कितने मार्क्स हैं, ये सब यहाँ पे दिया गया है। तो ये सब आप लोग देख लीजिएगा डिटेल। और मैं थोड़ा और इम्पोर्टेंट देख लेता हूँ, ऐसा तो इम्पोर्टेंट सारे ही हैं। इसका डिस्क्रिप्शन मैं लिंक में दे दूंगा, आप लोग जाके वहाँ पे डाउनलोड करके सीधे डिटेल आप लोग देख सकते हैं। अनुसूचित जाति जनजाति वगैरह सर्टिफिकेट लगेंगे जो, वो सबका पूरा डिटेलिंग में यहाँ पे मेंशन किया गया है। मैं इस थोड़ा शॉर्ट में इसीलिए बता रहा हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे 15 पेजेस हैं इसका पीडीएफ, तो 1 बाय 1 पढ़ के बताना तो पॉसिबल नहीं होगा, बड़ी हो जाएगी वीडियो, इसीलिए मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ जो इम्पोर्टेंट है। बाकी सब आप लोग अपनी तरफ से एक बार देख लीजिएगा। खेलकूद वाले क्वाटा के लिए भी यहाँ पे मेंशन किया गया है।
तो इसमें फिर 11 नंबर पॉइंट दिया गया है परीक्षा शुल्क। परीक्षा शुल्क आप लोगों का किस तरह से होगा, परीक्षा शुल्क debit card, credit card, internet banking के द्वारा आप लोग इसको पेमेंट कर सकते हैं। इसमें जो दिया गया है देखिए क्या दिया गया है, अत्यंत अनारक्षित आर्थिक रूप से कमजोर नागरिकों का वर्ग, ये उसका वर्ग हो जाएगा IWS। उसके बाद अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची 1 और पिछड़ा वर्ग अनुसूची 2 एवं श्रेणी में उम्मीदवारों के लिए परीक्षा शुल्क, इसका जो परीक्षा शुल्क हो जाएगा 600 रुपया प्लस बैंक चार्ज अलग से इसका लगेगा। उसके बाद परीक्षा शुल्क में छूट जो रहेगी झारखंड राज्य के अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति के अभ्यर्थी के लिए परीक्षा शुल्क 150 प्लस बैंक चार्ज दिया गया है, ये नॉन रिफंडेबल रहेगा। तो इस तरह से इसका एग्जाम वगैरह जो फी दिया गया है ये सब भी यहाँ पे देख सकते हैं। 12 नंबर में आप लोग जाएंगे तो किस तरह से इसको अप्लाई करना है वो चीज़ यहाँ पे मेंशन किया गया है पूरा स्टेप में, कौन सा वेबसाइट में जाना है, कहाँ पे क्लिक करना है, कौन सा ऑप्शन में क्लिक करना है, सब आप लोग यहाँ पे मिल जाएंगे। आप लोगों को हेल्पलाइन नंबर वगैरह यहाँ पे क्या दिया गया है थोड़ा देख लेते हैं। ये कुछ लिखा हुआ है देखिए ई नंबर में ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए सुविधा है, तो हेल्पलाइन नंबर तो यहाँ पे नहीं दिया गया है। हेल्पलाइन नंबर पर कार्य दिवस से सुबह, अच्छा हेल्पलाइन नंबर ये सब यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है। तो इस तरह से इसका जितने भी इम्पोर्टेंट थे लगभग मैंने आप लोगों को बता दिया। उसके नीचे जस्ट दिया गया आप लोगों को क्या क्या सर्टिफिकेट वगैरह किस तरह से लगेंगे वो सब मेंशन किया गया है। अंतिम तिथि एक बार मैं फिर से आप लोगों को बता देता हूँ। ऑनलाइन एप्लीकेशन जो हो जाएगा 23/4/2019 से 15/5/2019 तक इसको कर सकते हैं, इसको ऑनलाइन अप्लाई। तो thank you दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलते हैं एक लेटेस्ट जॉब के साथ या नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को बताया। वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें अगर पसंद आई तो, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल घंटी को दबा दें, जिससे आने वाले जितने भी नोटिफिकेशन होंगे सब आप लोगों को सबसे पहले मिल जाया करेंगे दोस्तों। Thank you.